नमस्कार स्वागत है आपका टीवी 24 में और मैं हूँ आपके साथ मेश्वेतागर्ग जैसा कि आप सब भी जानते हैं कि छट का पर्व चड़ रहा है उसके चलते तमाम लोग उसमें उपास भी कर रहे हैं तमाम लोग उसकी तैयारिया कर रहे हैं बहुत सारी चीज़े हो रही है और उसको कैसे किया जाता है उनको सही तरीके से उसको जानने के लिए हमारे साथ आज स्टूड़ी में मौझूद है वसुद्रा गर्ग जो ओकल्टिस्ट है इनके माद्यम से हम जानेंगे कि क्या है चट पूजा का महत हो और उसको किस तरीके से किया जाता है ताकि आप सही तरीके से अपनी पूजा कर सके तो सबसे पहले तो सुंद्रा आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो के नमस्ते मैं सभी लोगों को अपना नमस्कार देना चाहूंगी और चट पूजा की हारदिक बदाई देना चाहूंगी यह एक बहुत महतपूर्ट परव माना जाता है हमारे भारत में और अगर आप चट पूजा का महत्व जाने तो यह ख खाली इसका महत्व पूराणिक तोर या माइधोलोजिकल तौर पे नहीं है साइंटफिक तोर पे और मनुष्यता के तोर पे भी इसका बहुत महात्वा माना जाता है नगरी से शुरू हुआ है और वो भी एक डाइनिस्टी का नाम था गधा कालेव डाइनिस्टी उनके तौर पर शुरू हुआ था अब इस पर्व की बात करें हम तो साइन्टिफिक ऐसे अगर आप जाने की सूर्य क्या है सूर्य जो था वो हमारे अन्सेस्टरर्स ने पहली बार इस शृष्टी में देखा था अगर सूर्य ना होता तो हमारी धरती एक बरफ का बेसिकली प्लानेट होती या वहाँ पे कुछ नही होता ना बादल होते ना पहाड़ होते, ना बारश होती कुछ होता, सूर्य एक मार्त्र उर्जा का कारण है, ये सभी लोगों को पता है, और अगर साइंटिफिक तौर पर बात करें, तो आप देखा होगा कि छट में सूर्य को अर्ग दिया जाता है, जो कि उशाकाल और संध्याकाल में दिया जाता है, तो जब सूर्य की जो रेडि की तरह काम करता है, जिससे बोडी की विलपार और इम्म्यूनिटी बढ़ती है, और जितना भी आप छट का खाना देखें, वो क्यालशियम बेस डायेट है, जो बोडी में आपका विटमिन डी की फंक्शनालिटी बढ़ाता है, तो ये सब भी बहुत कारण है, और छट सभ अगर आप इंडिया में देखें, तो फास्टिंग कब होती है, इंडिया में फास्टिंग होती है, बेसिकली जब सीजन चेंज होते हैं, ठंड से गर्मी, गर्मी से ठंड, तो ये भी ऐसा एक आपका पर्व है, जो बेसिकली जब हम गर्मी से ठंड की तरफ जा रहे हैं, त fasting आपका अर्ग और food तो इससे body detoxification होती है जिससे इंसान की immunity बढ़ती है और season change में sustain करने की ability बढ़ जाती है ये चीज़े हैं तो इन्हों ने अफ़ा सुंद्रा जी ने ये तो बहुत ही अच्छी बाप बताए कि scientifically कितना जादा ये effective रहता है और उसे के साथ अब एक और चीज मनाया जाता है तो उन चार दिन के बारे में भी हमें थोड़ा सा बताए कि किस तरीके से उन चार दिनों में पूजा की जाती है किस तरीके से इस वरत की शुरुआत की जाती है देखिए ये चार दिन का पर्व है और माना जाता है ये पर्व बहुत ही कठोर rules के साथ होता है तो जो वरत करता है उन्हें हम वरती बोलते हैं वरती के साथ बुरी फैमिली का भी बहुत बड़ा सहयोग होता है तो इस पर्व में दोनों की ही importance बोली गई है ऐसा ही नहीं कि सिर्फ वरती जो वरत कर रही है वही important है जो उसका साथ दे रहे हैं इस पवित्र पर्व को बनाने में वो भी उतने ही important है अब ये जो पर्व है आपका ये चार दिन जो मनाया जाता है इसमें पहले दिन बोलते हैं ना है खाये मतलब वो पहले दिन अपने घर की साफ सफाई करते हैं घर को पवित्र करते हैं और व्रती ये सब करने के बाद खुद भी खुद को पवित्र कर आफिर वो शाम का जो भोजन बन्ता है वो लौकी और दाल और रोति बन्ती है, लौकी इसलिए क्युंकि वो इक सात्विक भोजन माना गया है, इसलिए लौकी बन्ती है और फिर वो अपना दूसरे दिन की तैयारी शुरू करती है, जिसे बोलते हैं, खरना में वो सुबह केल पूजा करते हैं, पती की पूजा करते हैं, कोई भी जिनको मुश्किल होती है, वो इसकी पूजा करते हैं। दूसरे दिन खरना में इनका ऐसा रहता है कि सुबह ये अपना तयार होती है, नहाद होके, नर्जल पास्ट रखती है ये, और शाम को तयारी में भोग के लिए ये गुड की खीर बनाती है, जिसे बोलता है रस्यो, उस खीर को रस्यो बोलते हैं, और वो गुड की इसले बनत होती है, उसके बाद ये ठेकवे की तयारी करती है, जो एक बहुती महत्पूर्ण प्रसाद होता है छट पूजा में, ठेकवा, ये ठेकवा भी आपका वीट डाइट होती है, वीट और शुगर मिक्स होती है, जो की फिर से काल्शियम डाइट आ गई पूरी आपकी, तीसरे दिन इंका जो पर्व होता है, वो होता है संध्या काल में, बेसिकली जो आपकी शाम की संध्या होती है, उसमें अर्ग देते हैं, संध्या अर्ग, तो ये सुबे से पूजा करके निर्जल वरत रखती हैं, फिर इन लोग नदी या पोखर की तरफ जाते हैं, वहाँ पे इन उसको ये पूजा करते हैं, अपने लोग गीत गाते हैं, और ये लोग गीत एक भाशा में नहीं, भोजपुरी, विजिका, अंगेका, मैथली, इन भाशाओं में ये गीत होते हैं, और आप खुद सोचिए, ये जो औरते हैं, जो निर्जल होती हैं, या लोग जो सही योग कर रहे हैं, जब वो गीत गाते हैं, और शद्धा से गीत गाते हैं, तो वो किसी मंत्र से कम नहीं होता, और आपकी ये गीत गाने के बाद, ये शाम को, संध्या के सूर को अर्ग देने के बाद, ये अपना फिर से अगले दिन की तैयारी में लग जाते हैं, अगले दिन आपक कलते वे पूजा करते हैं उस पूजा करने के बाद अपनी सब लोग अपनी अपनी छटी मैया की तो पूजा करते हैं लेकिन दूसरी की भी छटी मैया के आगे सर जुकाते हैं यहाँ पे आप मनुश्यता की बात करें तो यह देखिए वहाँ पे हर कोई एक तरहां का खाना ब कि सब एक ही है वास्तुदेफ कुटुम्भुकम का बेसिकली आप देखे तो प्रतीक रखते हैं सब लोग और फिर वहाँ पूजा होती है एक दूसरे को प्रसाद दिया चाता है और वहाँ पे अपने ब्रत का end करती हैं खतम करती है और ये जो ब्रत है यह खतम किया जाता है क ये सिर्फ आपका एक अपने में ही पर्व नहीं होता, ये पूरी एक कम्यूनिटी में पर्व है, पूरी कम्यूनिटी एक ही विलपार के साथ वहाँ पानी में खड़े होके पूजा कर रही है। आप अपने घर पे भी दे सकते हैं, लेकिन पर्टेकुलर पानी में खड़े होके अर्ग देनी का क्या महत्व है? आगे आई है, तो ये अगर देखें तो ये एक परतीक खाली भक्ती और देव में नहीं है, ये परतीक पूत्र और पिता का की तरीके से एक पूत्र अपने पिता को रिस्पेक्ट करता या उनको महत्व देता है? तो ये चीज इस परव में है, तभी वहाँ लोग घंटों खड़े हो के पानी में सूरी को अर्क देते हैं, और पानी में खड़े होना जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, ये पानी में खड़े होना खाली पुराणिक कथा से ही संबंध नहीं रखता, बट साइन्टिफिकल अगर आप देखें, पानी में अगर सुबह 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 स्नान करके खड़ी हैं, तो आपकी बॉड़ी की इम्म्यूनिटी बढ़ाता है, तो ये मतलब आपकी बॉड़ी की फंक्शनालिटी भी बढ़ती है, डाइजिस्टिफ पार भी बढ़ती है, और सूरी की पहली किर अर्ग देना वो भी उकते सूरे को तो उसकी मानिता तो सब जानते हैं हम लोग भी अगर रोजाना जो पूजा करते हैं उस पूजा में भी हम लोग सुबह के सवे सूरे को अर्ग देते हैं लेकिन यह है कि इस पूजा में एक बार सूरे अस्त के टाइम पे भी उनको अर्ग जाता है ये ऐसा क्यों किया जाता है ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि देखे चाहें वो सूर्य अस्त होता हो पश्चिम में या सूर्य उकते हो पूर्व में लेकिन उनका भाव नहीं बदल जाता है उनकी महत्वता नहीं बदल जाती तो इसलिए उकते वे सूर्य और ढलते वे सूरे को अर्ग देते हैं क्योंकि सूरे की दशा बदलने से ना भाव बदलता है ना महत बदलता है सूरे अपने में ही चमकते हैं और अपने में ही अलग उलास और लालिमा लेके आते हैं इसमरा जी यह जो वरत है यह क्या यह वरत सिर्फ महिलाएं ही करती है या जो unmarried लड़कियां है वो भी कर सकती है या male person भी करते हैं कैसा होता है देखे ये वरत सिर्फ married women ही जादा करती है और जो पुरुष होते हैं घर के पुरुष या घर के पुत्र वो आगे सूप लेके चलते हैं उस सूप जो बास की टोकरी होती है उसमें सारा प्रसाद और फल होता है तो सिर्फ इसमें अगर आप देखे तो married women जो कर रही है वरती उसका रोल नहीं है बलकि पूरे परिवार का रोल है कि किस शद्धा और पवित्रता से ये वरत निभाया जाता है क्योंकि ये वरत के बहुत कठोर rules होते है मैंने जैसे आपको बताया छटी मा के तो इसमें सभी का महत्वे है चाहें कोई कर रहा हो नहीं कर रहा हो बट वो participate कर रहा है उस घर में तो वो ये महत्व हो जाता है मैं और भी आप से बहुत कुछ जाना चाहती हूँ जैसे अब आपने बताया कि पहले दिन लौकी खीर खाके वरत का शुभारब किया जाता है बाकी पूजा करने के जो विधी भी है उसमें ठेकुआ बनाना और आपने भी बताया कि वह सूप लेके आगे चलते हैं और उसमें खाने पीने की चीज़े जो होती है तो पूरानिक काल से चली आ रही है या उसके पीछे कोई कारण है या मतब कुछ और है क्या है इस तरीके से पूजा करने के लिए जो अगर मैं बात करूँ लौकी की दाल की तो लौकी की दाल एक सात्विक खाना माना जाता है और यहां पे परवखाली पौरानिक नहीं आप साइन्टिफिकली भी देखे है हमारे पुरान वेद ये इस बात का प्रतीक है कि जो हमारे आंसिस्टर्स बोलते थे उनके पीछे कोई ना कोई एक जरूरी विधी थी और वही साइंस प्रूफ कर रहा है अब भी जब वेस्टन साइंस ने ये ढूंडा नहीं था कि सूर्य की उर्जा क्या होती है तब हमारे वेदों में लिखा गया है कि सूर्य 150 मिलियन किलोमीटर्स दूर है और फिर भी उसकी उर्जा इतनी है कि यहां पे फोटो सिंथिस होता है उसी वज़े से पूरी दुनिया यहां तो हर चीज के पीछे एक इनका साइंटिफिक तौर भी है क्योंकि यह आप देखे तो सारे सात्विक फल भी इस्तमाल करते हैं जैसे सूतनी, सिंगहाडा इनका एक अलगी नीबू होता है जिसको दाभ नीबू बोलते हैं बहुत बड़े साइस का नीबू होता है इनका और यह आपका इस्तमाल करते हैं केला, अनार या आपकी गन्ना इस्तमाल कर रहे हैं जिन्हें साथफिक माना जाता है और प्लस यह आपके हर्वेस्ट के फल हैं मतलब उसी टाइम होने वाले, अगर आप मकर संकरांती भी देखें तो वो भी हर्वेस्ट का सीजन होता है तो उस हमें इस्तमाल हुने वाले फल या सबजियां इस्तमाल होती है दाले इस्तमाल होती है वैसे ही चट के टाइप जो फल basically harvest होते हैं वो यूज़ होते हैं और जिसे जब महिलाएं सुभे के समय अर्ग देती हैं तो उसमें भी एक चीज देखने के लिए मिली है क्योंकि देखे मैं आप से इसले जाना चाहती हूं क्योंकि इस बारे में मुझे जानकारी नहीं है क्योंकि ये बेसिकली बिहार का ये पर्व है जो अब हमें अपने यूपी में भी देखने को मिल रहा है क्योंकि बहुत सारे बिहार के परसंस भी यहां पर हैं तो इसी वज़े से क्यूं किया जाता है उस पर एक अनोखा एक चीज दिखता है सिंदूर जो सिंदूर लगाने का एक तरीका बहुत ही अलग है कि वो पूरा नाक से शुरू करके माते तक लगाया जाता है तो ऐसा क्यों किया जाता है क्योंकि सिंदूर अगर हम माते से भी लगाएंगे तो उसका भी है तो लेकिन इस तरीके से लगाने के पीछे क्या महत्व है देखें इस सिंदूर का बहुत महत्व है क्योंकि आप देखेंगे कि यह नारंगी रंग का सिंदूर लगाते हैं, यह कभी लाल रंग का सिंदूर नहीं लगाते हैं, यह नारंगी रंग का सिंदूर होता है, यह सूर की जो उगताव सूरज होता है, उसकी लालिमा का प्रतीक है, और पौरानिक का था कि अगर आप जो भी है उनको सारा मान सम्मान मिलेगा, उनकी जो उम्र है वो बहुत लंबी होगी, घर में उल्लास्ता होगी, खुशी होगी, तो ये सिंदूर उस चीज का प्रतीक है, नाक से मांग तक का। वितरता देखनी पड़ती है, जो व्रती करती है, वही खाना भी बनाती हैं काफी घरों में, और साफ सफाई करती हैं, फिर वो खुद भी सनान करती हैं, वो कोई नमक नहीं खा सकते हैं इस व्रत के दोरान, अगर नमक खाना है तो सेंधा नमक होता है, वैसे नमक खाते बहु असाड़ी डालके मा छटी को मानती हैं, तो वो गन्ना एक बहुत बड़ा प्रतीक है, और गन्ना आप अगर देखिए, तो वो शुद्धता का भी प्रतीक माना जाता है, क्योंकि उस पर कोई पशु पक्षी नहीं बैठता, तो ये भी चीज है, और फिर आपका जो चूला हो देखिए, तो एक वो परंपरा ऐसी कट हो रहे है, फिर 36 घंटे अगर कोई नर्जल वरत रख रहा है, उसके बाद वो लोगईद गा रहा है, और उस श्रद्धा में गा रहा है, तो ये भी एक अलग ही प्रकार से है, तो यही सारे चीजे हैं, जो मतलब इस पर्व को नहीं चाहिए, लेकिन उसको श्रद्धा चाहिए, और सचे मन की श्रद्धा चाहिए, छटी मां का वरत मनाने की, तो वो श्रद्धा मुझे लगता है, उनके अंदर उस विलपार से आती है, और उस पेट से आती है, असुम्रा जी जैसे आभी तैयारे और पर बात किया, हम आपने कहा कि उसके लिए क्या क्या चीज़े एक स्पेशल तरीके के फल्ज और फ्रूट्स वेगरा यूज होते हैं इन केस क्योंकि यह बिहार का है तो बिहार में तो सारी चीज़े मौजूद हो जाती हैं लेकिन बहुत जादा कुछ ऐसी सिटीज हैं जहां पर यह चीज़े नहीं मिल पाती हैं उस जगे पे भी अगर कोई परसन अगर पूजा करना चाहता है चटकी पूजा करता है वरत करता है तो कितने किन चीज़ों से कर सकता है इनके बगेर भी इनके बगेर तो गन्ना तो इसमें बहुत ही जरूरी होता है और दूसरा में कहना चाहूंगी कु सबसे जरूरी चीज है तो अगर शद्धा है तो मुझे लगता है जो छटी मा है वो खुद ही खुश हो जाती होंगी क्योंकि चीजे है भी नहीं फिर भी इंसान करना चाहे यह अलग में है प्रतीक है शद्धा का मैं आखिर में चाहूंगे आप टीवी 24 के माध्यम से हमारे व्यूर्स को आज चट पर पर एक संदेश दें मैं बस चट पर यही संदेश देना चाहूंगी कि आपका चट बहुत अच्छा हो और खुशाली बनाए और सूरी की तरहें आप सब भी चमकते रहें और आपके अगर आपके पास अगर कोई भी संसादन कोई भी चीज अगर आपको नहीं मिल पा रहें तो मन में बस श्रद्दा रखिए और भगवान का नाम लिए के जो पूजा अर्चना जिस तरीके से भी आप करना चाहती है आप उस तरीके से कर सकती हैं भगवान सभी पूजा